किस्म की इसके अंदर शीन और चमक होती है। मैं आपको दूसरी तरफ भी ले जाके दिखाता हूँ। देखिए इसमें लाइट रिफ्लेक्शन हर चीज़ आपको नज़र आएगी प्रॉपर। ये देखिए ये चमक इसके अंदर।
Hello friends, welcome back to our channel Ghar painting. Kumar साहब ने पूछा था कि जो पॉलिस्टर हम करते हैं, पॉलिस्टर में इपॉक्सी लगाने के बाद क्या करते हैं, क्या क्या उसका कोई सेलर आता है जो सेलर लगाने के बाद फिर हम उसका पॉलिस्टर का टॉप कोट डालेंगे। देखिए देखिए पॉलिस्टर का जो प्रोसेस है वो बहुत सिंपल है, लेकिन बस उसमें थोड़ा सा टेक्निक आपको ध्यान रखना होता है और उसमें कुछ भी नहीं है। सबसे पहले आपको सैंडिंग के बाद, हल्की सैंडिंग करने के बाद, ताकि उस पर बाउंडिंग अच्छी हो जाए, इपॉक्सी लगानी है।
एक हाथ हमने इसके ऊपर लगा लिया है।
इपॉक्सी लगाने के बाद, जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया भी था, अगर इपॉक्सी के बाद आपको डायरेक्ट पॉलिस्टर डालना है तो आप वो भी कर सकते हैं, डायरेक्ट पॉलिस्टर भी डाल सकते हैं।
अब ये सूखने में पंद्रह बीस मिनट लेगा। दूसरा हाथ चढ़ाने के लिए हमें कितना समय चाहिए?
लेकिन उसमें आपको ये है कि जैसे आपने इपॉक्सी लगाई तो उससे पाँच से सात मिनट के अंदर अंदर आपको कोट डालने शुरू करने हैं। और अगर इपॉक्सी को डाले हुए आपको आधा घंटा हो गया या आपने नेक्स्ट डे डाला या डेढ़ घंटा हो गया, तो फिर आपको सैंडिंग करनी पड़ेगी। सैंडिंग का प्रोसेस ये है कि आप डेढ़ घंटे बाद इपॉक्सी लगाने के डेढ़ घंटे बाद हल्की हल्की सैंडिंग करें और सैंडिंग करने के बाद आप कोट डालने स्टार्ट करें। यानी कि कहने का मतलब ये है कि सैंडिंग के बाद आप इपॉक्सी लगाएंगे और इपॉक्सी के बाद सीधा जो पॉलिस्टर है उसके कोट डालने शुरू कर देंगे। उसमें आपको सिलर की कोई ज़रूरत नहीं होती है। देखिए टेक्निकली आप इसको समझिए, इपॉक्सी हम इसलिए लगाते हैं कि बाउंडिंग अच्छी हो जाए और जो लकड़ी है उसका जो ऑयल है वो सील हो जाए। और सिलर हम इसलिए लगाते हैं कि जो wood है उसके जो ग्रेन्स हैं वो भर जाए, उसकी भराई प्रॉपर हो जाए और उसका सरफेस है वो स्मूथ हो जाए, इसलिए हम सिलर डालते हैं। अब अब जब हम इसके ऊपर आठ से दस कोट डालेंगे तो हमें इसमें भराई की ज़रूरत कहाँ है, भराई भराई की नीड कहाँ है?
ये तीसरा कोट चल रहा है। ये देखिए।
क्योंकि जो पॉलिस्टर हम डालते हैं, पॉलिस्टर की तो बहुत थिकनेस होती है, उसको थिकनेस हमें दिखानी होती है पॉलिस्टर की, इसीलिए उसमें आठ से दस कोट हमें लगाने पड़ते हैं ताकि इतनी थिकनेस हो जाए कि उसकी जब सैंडिंग करें और सैंडिंग करने के बाद जब हम बफिंग कर दें तो जो उसकी थिकनेस है वो नज़र आए कि हाँ इसके ऊपर इतनी इतना मोटा माल चढ़ा हुआ है या इतनी इतनी मोटी लेयर चढ़ी हुई है मटेरियल की। तो आपको करना यह है कि आप इपॉक्सी लगाएं, इपॉक्सी लगाने के बाद सैंडिंग करें और सैंडिंग लगाने के बाद आप कोट स्टार्ट कर दें और आठ से दस कोट लगातार लगाएं। जैसे मैंने एक वीडियो में बताया है, उसमें होता है जब आपने कोट डाला, पहला कोट आपने डाला, मान लीजिए आपने इपॉक्सी लगा लिया, इपॉक्सी लगाने के बाद सैंडिंग कर ली, सैंडिंग करने के बाद आपने एक कोट डाल दिया, एक कोट डालने के बाद आपको दस से पंद्रह मिनट वेट करना पड़ेगा दूसरा कोट डालने के लिए। और आपको पता ऐसे लगेगा जब आप ये फिंगर लगा के देखेंगे, जहाँ पर आपने इपॉक्सी का, जहाँ पर आपने पॉलिस्टर का कोट डाला है वहाँ पर आप फिंगर लगाएंगे, आपकी जो फिंगर, आपके फिंगर के जो निशान है वो आपके जहाँ पर आपने कोट डाला है वो उसके ऊपर आ जाएंगे, यानी कि वो इतना ड्राई हो जाएगा। अगर आप फिंगर लगाने से बहुत ज़्यादा मटेरियल बाहर आ रहा है तब आपको कोट नहीं डालना है, जब इसके निशान आए, जब जैसे मैंने वीडियो में भी बताया कि आप उसमें देख लीजिएगा, तब आपको कोट डालना शुरू करना है, मतलब कि दूसरा कोट डालना है। फिर दूसरे के बाद आपको वही फिर से चेक करना है कि कितना ड्राई हुआ है, फिंगर के निशान अगर उसके ऊपर आ रहे हैं तो आपको फिर दूसरा कोट डालना है, फिर तीसरा कोट डालना है, फिर चौथा, ऐसे ही आपको आठ से दस कोट डालने हैं। उसके बाद फिर आप उसको ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। बेटर ये रहेगा कि आप उसको कम से कम चौबीस घंटे तो हैं ही, उससे ज़्यादा छोड़े तो वो भी बेटर है। उसके बाद फिर आपको उसके ऊपर सैंडिंग करनी है और फिर बफिंग करनी है। सैंडिंग मैंने बताया जैसे आपको, क्योंकि इसमें मोटी लेयर होती है, बहुत सारी लेयर चढ़ती हैं, इसलिए आपको जो सैंडिंग करनी है स्टार्ट वो दो सौ बीस से करनी है।
सैंडिंग और बफिंग के बाद ये जो आपने आउटपुट देख रहे हैं पॉलिस्टर की, ये आउटपुट है।
दो सौ बीस के बाद फिर तीन सौ बीस, फिर चार सौ, फिर छः सौ, आठ सौ, फिर एक हज़ार, फिर पंद्रह सौ, फिर दो हज़ार तक आपको जाना है।
कितनी ज़बरदस्त किस्म की इसके अंदर शीन और चमक होती है। मैं आपको दूसरी तरफ भी ले जाके दिखाता हूँ।
इससे ऊपर भी आप जा सकते हैं, पच्चीस सौ और तीन हज़ार पे भी आप जा सकते हैं।
देखिए इसमें लाइट रिफ्लेक्शन हर चीज़ आपको नज़र आएगी प्रॉपर।
जितना ज़्यादा जाएंगे उतनी अच्छी फिनिशिंग आएगी।
ये देखिए ये चमक इसके अंदर कितनी शानदार।
उसके उसके बाद आप बफिंग कर दें, बफिंग के बाद उसकी शानदार फिनिशिंग आपके सामने होगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कुमार साहब आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा।
ये अगर आप तो इसका पूरा प्रोसेस अब अगर आपने सीखना है, आप सीखना चाहते हैं पॉलिस्टर कैसे होता है, तो बहुत आसान है।
और अगर इसके रिगार्डिंग आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं या आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखे तो ज़्यादा अच्छा है।
आप चैनल पर जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, प्लेलिस्ट करें, वहाँ पे फिर आके इसको सीख सकते हैं।
मैं जैसे आप कमेंट करेंगे वैसे ही मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, तुरंत आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा।
पूरा प्रोसेस बताया। कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।
इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर भी आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वहाँ भी तुरंत जवाब मिलता है।
और इस वीडियो के बारे में भी आप मुझे बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।
तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर से पसंद आई होगी।
इसमें अगर कुछ आपको पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं।
अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं।
इसे पॉलिस्टर कहते हैं और इसमें इतनी ज़बरदस्त किस्म की शीन आई है। स्लाइडर को आप अवॉइड करें, मैंने आपको करके दिखाना था इसलिए मैंने आपको फ्रंट दिखाया।
चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।